ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है तुला राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 अगस्त से 31 अगस्त याने कि इन 15 दिनों के आपकी राशी के महराशी फल्क के बारे में कि आपकी राशी वालों के लिए गिरहनक शत्रों के साब से 17 अगस्त से 31 अगस्त याने कि इन 15 दिनों का समय किस प्रकार हैने वाला है इ किन चीजों से आपको साफधान रहना होगा साथ साथ इन 15 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपून और सटीक जानकारी से वीडियो में आपको देने वाले हैं वीडियो बहुत मिस ना करें जा दोस्तों वीडियो का अगे सुरू करें सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान विष्णुजी और मातल लक्षमी के सच्चे वक्त वीडियो को लाइक करें और सच्चे देल से कमें स्पोक्स में जैस सिरेर विष्णु जैमा लक्षमी में जिससे भगवान विष्णुजी और मातल लक्षमी का सिर्वाद आपको शिति प्राप्त हैं हो सके तो चली दोस्तों बात करते हैं किस प्रकार रहेगा आपकी राश्यवालों के लिए 17 अगस्त से 31 अगस्त याने किन 15 दिनों का यह बहत्पपून समय ओम स्री गनिशायनम दूस्तों समधन ही समधन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 अगस्त सौंबार के रासी फल के पारे में ओम स्री गनिशायनम दूस्तों समधन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 अगस्त गुरुवार के रासी फल के बारे में दोस्तों यह समय भग्य आपके पक्ष में हैं कोई राजनितिक उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है जिससे समाज में आपका रुतुबा बढ़ेगा साथ ही आए में भी व्रद्धी होगी सगे संबंदियों का सयोग भी आपको आगे बढ़ने में मदद करेगा साथ साथ यह समय कोई नजदी की महत्पपूर यत्रा संपन हो सकती है तथा मनोरंजन संबंदी भी कुछ योजनाएं बनेंगी जिससे मन आपका बहुती प्रफुलित रहेगा अगर प्रॉपर्टी खरीदिने संबंदित कोई योजना बन रही है तो पहले उसका वास्तु आदी द्वारा परिक्षण आप अवश्य करवाले जय दोस्तू साति सात अगर आप कुछ समय से इस्थान परिवर्तन की योजना बना रहे हैं या किसी प्रॉपर्टी से संबंदित कार्य करने से पहले उस पर दोबारा विचार विमर्स अवश्य करने आपको इस समय अवश्य ही सफलत अप्राप्त होगी संतान की तरफ से भी कोई सुब समाचार मिलने से इस समय घर में खुशनुबा माहुल रहेगा दोस्तो साति सात यह समय आप अपने व्यक्तिकत मामलों को किसी के समक्स शेयर ना करें गुपत रूप से कार्य करने पर आपको अवश्य ही सफलत अप्राप्त होगी दोस्तो साति सात यह व्य समय होगा जब कहीं से आपको कोई सुब समाचार भी प्राप्त हो सकता है बड़े बुजर्गों का अशिरवाद आपके लिए तरक्की के नए मार्ग खोलेगा जब दोस्तो साति सात यह समय परिस्तितियां आपके पक्ष में हैं जिस काम के ना होने का आपको डर लग रहा था वह अब बड़ी असानी से और आपके मनों अनुकूल तरीके से हल हो जाएगा नवीन वस्त्र आबूशन जैसी चीजे खरीदने की भी अब योजनाई बनेंगी दोस्तो साति सात यह समय अगर आप घर में कोई सुधार संबंदित योजनाई बना रहे हैं तो ग्रह अस्तितियां बता रही हैं कि वास्तो संबंदित नियमों का पालन करना आपके लिए ल आति सात यह समय कभी कभी जादा सोचने की वज़े से तनाव आ सकता है आपकी कारे छमता को भी प्रभावित कर सकता है और कुछ महत प्रमून कारे भी हाथ से निकल सकते हैं इस बात का ध्यान रखें साथ ही अपने भाईयों के साथ संबंद मधूर बना कर रखें घर की मरम और रख रखाव संबंदित कारों में खर्चा बहुत जादा बढ़ सकता है जिससे आपका बजट गणबढ़ा भी जाएगा इसलिए सावधान रहें क्योंकि इस चिंता का असर आपके सुकून और नीन पर भी पढ़ सकता है दोस्तों साथ साथ इस बात का भी आपको ध्या प्याद फायदा भी उठा सकता है जिसकी वज़े से आपकी मान हानी भी हो सकती है आपकी छवी को भी काफी नुकसान पहुंच सकता है छवी को आप साफ सुत्रा बना कर रखें यह आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा दोस्तों साथ साथ यह समय किसी भी काम को करने में बहुती आपको समझदारी से काम करने की आवश सकता है अन्यता वाद विवाद खड़ा हो सकता है साथ ही पुलिस थाने वगहरा के भी चक्कर लग सकते हैं किसी बहरी व्यक्ति की बातों में ना आकर अपने निर्णे को ही आप सर्वो परी रखें दोस्तों साथ यह साथ कि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है आपकी कोई जिद आपसे संबंदों को खराब कर सकती है अथे अपने वैवार में लची लापन रखें साथ ही अपने घर्चों को भी शयमित रखें दोस्तों इस बात का भी आपको ध्यान रखने के आवश सकता है कि कोई भी काम करने से पहले सब पहलू पर सोच विचार करके योजना बनाएं बाद में उसे आप पूर्ण करें इससे आपको अवश्य ही लाब होगा और आपके लिए ऐसा करना हित्कारी रहेगा दोस्तों बात अगर आपकी लव लाइफ के की जाए तो यह समय आप अपने कार्रे में जीवन सा साती की सला लेना आपके लिए लावदायक रहेगा इससे आपसी संबंदों में मधूरत आएगी साथ ही प्रेम संबंदों में भी प्रगरता बढ़ेगी संतान के केरियर संबंदी सुब सवाचार मिलने से इस समय घर में खुशनुमा माहौल वनेगा पती-पतनी अपने प्लब्दियों की वज़े से परिवार में लोग बहुती खुसी महसूस करेंगे आपकी प्रसंसा वे आदर भी उनके मन में वड़ेगा प्रेम संबंदों में मधूरत बनी रहेगी जीवन साथ ही का आपके प्रती भवनात्मक लगाव आपसी संबंदों में और अधिक भूती लाएगा दोस्तों साथ साथ यह समय पती पतनी के बीच किसी छोटी सी बात को लेकर मतबेद हो सकता है परन्तु जल्द ही सब कुछ अच्छा हो जाएगा दूसरों से जादा उमीद रखने की बजाए अपने स्वेभाब को ही बदले आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात अगर आपके वैवसाय और केरियर की करें तो यह समय वैवसाय में सभी कर्मचारियों की गति विदियो पर नजर रखना आपके लिए अतियावशक है ध्यान रखें कि सब के साथ संबंद उचित वैदोस्त ताना बने रहे ज्यादा टोकाटाकी की वज़े से स्टाफ परेशानी महसूस कर सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय नोकरी पेशा लोगों के लिए बहुती अच्छ रहेगा नोकरी पेशा लोगों को अपना लक्षे पूरा करने पर कोई प्रोमोशन भी मिल सकता है वैवसाय इस तल पर भी सभी प्रकार के काम सुचारों रू अन्यता कोई इसका फायदा उठा सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय एक्सपोर्ट इंपोर्ट से जोड़े वैवसायों में सफल तापरात होगी वैवसाय में आसपास के लोगों से प्रतिस प्रदा में आपको जीत हांसिल होगी इसलिए मेहनत से आप ना घबराएं नोकरी अधिकारी आग से प्रसन रहेंगे दोस्तों साथ साथ वैवसाय संबंदी जो योजनाय बनाई हैं वे आपके लिए फायदेबंद साबित होगी सभी काम इस समय सुचारों रूप से होते जाएंगे नोकरी पेशा व्यक्तियों को कोई उपलब्दी मिलने के भी अब अनेको योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ यह समय नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्र को अत्यादिक ध्यान पूर्व करें क्योंकि कोई गल्ती की वज़े से अधिकारी वर्ग आप से नाराज भी हो सकते हैं परन्तु वैवसाय की गतिविदियां सुचारों रूप से चलती र रहेंगे कोई सुब वैं महत्पपून यात्राइबी यह समय संपन हो सकती हैं जो आपके लिए बहुती फायदेबंद साबित होंगी दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की की जाए तो यह समय गले में दर्द वैं खासी जुखाम जैसी इस्तितियां रह सकती हैं कोड़ों के दर्द संबंदी समस्य उत्पन हो सकती हैं बादी वाली तथा तली हुई चीजों का सेवन आपको करने से बचना होगा वर्तमान परस्तितियों की वज़े से अपना ध्यान आप अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ यह समय गर्दन और पीट से संबंदित परिसान कर सकता है योगा तथा वयाम के लिए भी आप कुछ समय आवश्य निकालें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा